इस वीक में जो सबसे हाइस्ट मेरा आर्निंग हुआ वो इस दिन हुआ 11 तरिको सनीवार गो भाई 1748 रुपे का पोर्टर में आर्निंग हुआ था जो खाने में खर्चा हुआ वो मैंने यहां पर लिख दिया टोटल खर्चा हो गया 2389 रुपे का मेरे इसाब से आप इससे घर चला सकते हो ठीक है कोई ज़्यादा सेविंग आप नहीं कर सकते हो इससे कमा के आप ज़्यादा भाई मकान नहीं ले सकते दिल्ली में जोड जोड से बोलके लोगों को स्कीमें बता दे हेलो दोस्तों वेक टू माई चैनल जिस दिन का इंतिजार आप सभी को और मुझे बहुत ही बेसबरी से था वो दिन आ गया है और आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को अपना पूरे एक महिने का आरणिंग दिखाऊंगा और बताऊंगा भी कि मैंने पोटर में एक महिने काम करके मैंने कितना कमाया है कितने का मेरा पैट्रोल लगा है कितना मेरा बाइक में खर्चा हुआ है तो जो भाई लोग पूछते रहते हैं कि भाई अगर मैं पोटर में काम करूँगा तो एक महिने में मैं कितना कमाऊंगा एक हपते में मैं कितना कमाऊंगा तो वो भाई इस वीडियो को complete जरूर देखे उनको इस वीडियो में पता चल जायागा कि भाई अगर आप पोर्टर में काम करते हो तो आप एक हपते में कितना कमा सकते हो एक महिने में कितना कमा सकते हो वो सारा आप सभी को मैं इस वीडियो में live proof दिखाऊंगा कि किस दिन मैंने कितना कमाया है और किस हफ्ते में मैंने कितना कमाया है तो पहले मैं आपको एप में दिखाऊंगा पोर्टर एप में किस दिन मैंने कितना कमाया है किस हफ्ते में कितना कमाया है उसके बाद मैं आप सभी को जो मैंने कौपी पर नोट कर रखा है लिखा हुआ वह कि अगर आपका 15-20,000 का कोई जॉब है तो क्या उसे छोड़के आपको इस फिल्ड में आना चाहिए या फिल्ड नहीं तो फड़ावट से ले चलता हूं मैं आप सभी को अपने मॉगाईल फॉन की स्क्रीन पर तो आ गया हूं मैं पोर्टर एप में और यहां पर आप देख सक कि जो चैलेंज स्टार्ट हुआ था वो हमारा 15 तारिक से हुआ था चैलेंज स्टार्ट यहां देखो 15 तारिक को संडे था 15 अक्टूबर ठीक है 15 अक्टूबर से स्टार्ट हुआ था तो इस दिन आप देख सकते हो 403 रुपे का अरनिंग है उसके बाद आप यहां देख सक 1045 और 22 में 825 तो पहले हपते तो भाई मैंना बहुत ही हलके में ले लिया इस चैलेंज को और यह जो आप देख रहो इसमें एक्स्ट्रा भी है ओफ-लाइन ओर्टर्स वगेरा भी है ओवर साइज में जो एक्स्ट्रा मिले वो भी है तो पूरे हपते का अर्णिंग आप देख तो इस हपते में साइद यही जो दिन है 29 का संडे का इसमें हाइस टर्निंग हो है पूरे हपती की अर्णिंग देख सकते हो 5,956 रूपय है तो यह हो गया भाई दो हपते का अर्णिंग ठीक है 15 दिन का 7 दिन इस हपते में 7 दिन पिछले हपते और एक दिन तो 15 दिन का अर्निंग मैंने दिखा दिया अब चलते हैं भाई अगले हपते में तो देख सकते हो 2 हपते मैंने ऐसे ही मजे मजे में निकाल दिया काम हो रहा था ठीक है नहीं तो ऐसी चल रहा था इसके बाद तीसरा आपता में देख सकतो 30 तारिक को मैंने 949 रुपे कारनी किया है 31 को 1517 रुपे ठीक है और एक तारिक को देखो 1516 रुपे एक रुपे कम है उसके बाद 2 तारिक को 737, 3 तारिक को 709, 4 तारिक को 1165 और 5 तारिक को 938 रुपे तो सबसे ज़्यादा हाइस टर्निंग मेरा इस वीक में 1517 रुपे पोटर एप में था लेकिन जो सबसे हाइस टर्निंग हुआ था वो एक तारिक को 1516 और प्लस में 200 या 2500 रुपे एक्स्ट्रा था ठीक है तो ये तीन हपते हो गए अब इसके बाद चलते हैं भाई अगले हपते में तो अगले हपते का अर्निंग अब देख लो 9,081 रुपे इस हपते का अर्निंग है 67 और मैंने कंप्लेट किया है तो 6 तारिक का अर्निंग दिखाता हूँ इस वीक में जो सबसे हाइस्ट मेरा अर्निंग हुआ वो इस दिन हुआ 1748 रुपे का पोटर में अर्निंग हुआ था प्लस में 100 ये 1500 रुपे कुछ एक्स्ट्रा था 18.800 के आसपास मेरा earning इस दिन हुआ था तो धिवाली का time था तो ये earning मेरा हो गया इस week में 9000 रुपे हुआ था इससे पिछले वाले week में 7500 इससे पिछले में 5600 तो ये भाई poter app में मैंने आप सभी को earning दिखा दिया पोर्टर एप में जो सो भी जो जो समय गुड़ील है व किसी दिन दो जो होता तो मैंने नोटबूक में पूरह नोट करके लिखा हुआ है तो हम सभी को नोट बुक में ले जा के और दिख़ा देता हूं लगा हूँ मैं और आप सभी को दिखाता हूँ वैंने पूरा रोट करक्त है राइटिंग समझना आए कोई दिक्कत नहीं वहां आप सभी को यहां बताता हूँ कौन सा कॉलम किसलिए बना रख है मैंने तो यहां पर ढेट है तीग ये जो कॉलम् दिख रहिए ये डेट है ये डे है खॉन सा दे था ठीग सिसमें और निंग कहीं है सिर्फ इसके बाद इसमें लEarn six यहां पर मैंने लिख़ है और जितना चिलाओस में किटने का C della मैंने यहां पर लिखा हुए ठीक है तो इस इस आप से कॉलम मैंना बना रख है तो आप यह पूरा देख सकते हो भाई यहां से आप चाहे तो स्क्रीन सोट भी ले सकते हो इसका जैसे आप देख सकते हो 743 324 767 1169 1015 1048 1245 825 1164 1430 946 इस पेज में भाई मेरा साथ तारीक 11 महीना तक का मैंने लिखा है इसमें दिन तक का मैंने यहां पर लिखा हुआ और यहां पर आप देख सकते हो जो पोर्टर का रणिंग है पोर्टर और गुडविल जो मिला है वो मैंने इसमें लिखा है पूरा ठीक है देख सकतो और जो इसमें इस दिन मुझे एक्स्ट्रा मिला है वह यहां पर हुआ है तो किस दिन मुझे कितना एक्स्ट्रा मिल है और यह जो ऐसे मैंने बना रखा है इस दिन जो है किसी ऑडर में भी एक्स्ट्रा नहीं मिल और कोई भी ऑफ-लाइन ओडर में नहीं ले गिया उसी इस आप से आप यहां पर डेख सकते हो तो किलो मिटर रanking भी देख सकते हो ठीक है और इसके बाद यहां पर पैटरोल देख सकतो जो किस दिन मेरा कि ट्रोल लगा है तोब है तोब यह total करके मैंने 23 ती सब्द्र हो ओर और जो है वो दूसरे पेज में मैंने लिखा हुआ है, तो 23 दिन का जो मेरा और अर्निंग वह 24,147 रुपे देशə है, और जो मेरा Greg चला, कितने किलोमेटर चला, 23 दिन में 269 किलोमेटर मेरा जला 23 दिन में ठीक है, और इतने किलोमेटर चलने में मेरा कितने का पैट्रोल लगा तो 4,329 रुपे का मेरा पैट्रोल लगा है 2696 किलोमेटर चला है मेरा बाइक और 4,329 रुपे का पैट्रोल लगा है जिसमें 24,147 रुपे का अर्निंग हुआ है ठीक है यह था भाई 23 में दिन तक का अब इस पेज को पलटते हैं पेज को पलटने के बाद आप यहां देख सकते हो बाकि जो बचे साथ दिन भाई अर्निंग मैंने यहां पर लिखा हुआ आप चाहे तो इसका भी स्क्रीन शोट ले सकते हो इसके नीचे भाई मैंने अपना पूरा दिमाग लगा के कहां से कौन सा उठाय यह आ लिखा हुआ है और जो पिछला अर्निंग था वह आप देखो तैस दिन का अर्निंग था मेरा 24,147 ठीक है यह जो साथ दिन है यह टोटल अर्निंग है इन सबी को टोटल करोगे तो टोटल अर्निंग होता भाई 10,086 रुपे ठीक है दस अजाइजार ची आसी रुपे यह सा तीस दिन में मेरा अर्णिंग हो जाता है 34,233 रुपे ठीक है बाई अब जो किलो मीटर है साथ दिन का वो 970 किलो मेटर है और पिछला जो किलो मीटर है वो 2696 आप देख सकते हो पिछे पेज पे 2696 किलो मेटर और पैट्रोल कितने का था 4,339 तो यहां पर आप देख सकते हो व तोटल मिला के 5929 रुपे का मेरा पैट्रोल लगा किलोमेटर बताओं तो 30 दिन में मेरा बाइक चला है 3633 किलोमेटर खर्चा मेरा कितना हुआ है तो सबसे पहले दिखा दता हुआ आप सभी को 70 रुपे मेरा छेंड वार त्या घ्रब और मेरा एकश्रद में घका हुआ ऐक मैंने डाटाटाओ लिया तांपारिया मेरे खराब हो गया तो तो सौल उपे का मुझे डडिया पर ठीक है उसके बाद मैंने एक बार लोटा है 230 रुपे का ओइल ठीक यह ऑईल चेंज देख सकतो 370 रुपे उसके बाद मैंने एक बार सर्विस कराया 700 रुपे सर्विस में गिया ठीक है 900 रुपे मेरा खाने पीने में गिया जो कि भाई बढ़ भी सकता है कम भी हो सकता है जिसका जैसा खर्चा है उसके हिसाब से मैंने यहां पर अपना लिखा उसके बाद मेरा मोवाईल रिचार्ज किया था एक बार मैंने तो 249 रुपे का यहां पर मैंने पूरा खर्चा लिख दिया है ठीक है जो होता है जो बाइक में खर्चा हुआ मोवाईल में खर्चा हुआ ठीक है जो खाने में खर्चा हुआ वो मैंने यहां पर लिख दिया टोटल खर्चा हो गया, 2389 रुपे का, अब ये 2389 रुपे और 5939 रुपे, पेटरोल का और खर्चा, दोनों मिला के भाई देख सकते हो, 5939 ये पेटरोल का हो गया, 2389 रुपे, ये खर्चा हो गया, टोटल मुवाइल रिचार सर्विस, केवल, ओल, चेंज वगयारा, सब कठी क टोटल खर्चा हो गया, हमारा एक महिने में 8308 रुपे, ठीक है, आप देख सकते हो, टोटल खर्चा, अब यहाँ पर देख सकते हो, आप टोटल एर्निंग मेरा कितना है, 34233 रुपे, यहाँ पर मैंने लिखा है, टोटल एर्निंग 34233 रुपे, मेरा एक महिने में जो भी खर्चा हुआ है पेट्रोल ठीक है और वाइक की सर्वीस मेंटिनेंस वगरा सारा 8308 रुपे मैंने इसमें से माइनस किया मेरा टोटल अर्निंग बचा भाई 25,925 रुपे आप 26,000 मान सकते हो 25,925 रुपे और यहां पर आप देख सकते हो 25,925 रुपे फाइनल अर्निंग मेर बचा है आप इसे 26,000 माल लो एक महिने काम करके मैंने कमाये 34,233 रुपे यह कमिशन काट के हैं अब कई लोग बोलेंगे इसमें से कमिशन अटाओ तो जो पोर्टर एप में दिखाता है वो कमिशन कट के आता है ठीक है कमिशन काट के मैंने इतना कमाया है 34,233 रुपे ठीक मेरा एक महिने में बचा है तो यह था भाई मेरा एक महिने का पूरा टोटल अर्निंग और टोटल खर्चा ठीक है 34,000 प्लस रुपे मैंने एक महिने में कमाया और जो मेरा खर्चा हुआ उस से माइनर्स करने के बाद 25,000 प्लस अर्निंग मेरा लगवक 26,000 के आसपास बचा ठीक है अब यह मैं अपना खर्चा और बाइक की जो maintenance है उसका खरचा निकाला हूँ अभी अब इस में से आप अपने हिसाब से आप अगर डिली में रेंट पर रहते हो जैसे मैं रेंट पर रहता हूँ ठीक है तो मैं अगर इसमें से 7000 रुपे रेंट निकाल दूँ तो मेरा कितना बचेगा लगवग 18,000 के आसपास बचेगा ठीक है रेंट हो गया बाइक का किस्त हो गया 4000 मेरा अभी माई है हर महीने का तो अगर इसमें से 4000 रुपे निकाल दूँ तो फिर कितना बचेगा 14,000 रुपे बचेगा ठीक है उसके बाद भाई गड़का रासन पानी खर्चा वगयरा होता है तो 5-6,000 या आपका जैसे फैमिली है उसके इसाप से आप अपना खर्चा इसमें से माइनस करोगे भाई देखो जैसे कि मैं हूँ मेरे गर में पापा भी है भाई भी है तो जो कमाते है भाई समय बट जाता है खर्चा ठीक है अगर आप अकेले कमा रहे हो तो अकेले आप अगर आप 30,000 का काम कर भी लेते हो उसमें से आपका 8-10,000 रुपे बाइक में चला जायागा पैटरोल मेंटेरन्स हो गिया भाईक का तो 30,000 में से 10,000 रुपे आपका निकाल दो बचे कितने 20,000 रुपे बीस अजार में से अगर आप राइन्ट पर रहते हो तो आप रांट निकालो उसमें से रांट भी दोगे 20,000 मेंसे घर का खर्चा भी चला ओगे ठीक है अगर आपका 15-18,000 ये 20,000 तक का जॉब है तो इस फिल्ड में मत आओ 15 से नीचे का जॉब है तब आप एक बार सोच सकते हो ये वीडियो आप पूरा देख लिया है तो आप अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हो आपका जो भी खर्चा है अगर आपका सैलरी भी 15,000 है और अगर कर सकते हो इससे कमा के आप ज़्यादा भाई मकान नहीं ले सकते दिल्ली में अगर आप अकेले हमाने वाल हो तो आप घर ही चलाई सकते हो और महिने के 5000 8000 10,000 आप सेविंग कर सकते हो इससे जढ़ा आपका इसमें नहीं बचेगा तो मीद है भाई आप सभी को पता चल गया होगा कि अगर आप एक महीने पोर्टर में काम करते हो तो आप कितना कमा सकते हो और कितना आप बचा सकते हो और कितना आपका खर्चा होगा तो यह जर्णी था वाई मेरा एक महीने का एक महीने मैंने काम किया है और जो काम मैंने किया जितना मेरा अर्निंग हुआ जितना मेरा पैट्रोल लगा खर्चा और चासारा मैंने आपको लाइब बता दिया है तो वीडियो अगर पसंद आया हो तो भाई इसे एक महीने की मैनत के लिए एक लाइक जरूर कर देना वीडियो पे और कमेंट जरूर कर देना और शेयर जरूर करना भाई अपने सभी दोस्तों के साथ जो भी इस फिल्ड में आना चाहते हैं या भी जो इस फिल्ड में भाई काम कर रहे हैं उनको ये वीडियो शेयर जरूर करना ताकि उनको भी पता चल सके कि फिल्ड में क्या रियाल्टी है भाई इस फिल्ड का कितन आप कमा सकते